हाई गाईज विलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के लिए एक होम रेमेडी लेकर के आई हूँ जो कि आपके अंचाहे बाल जैसे अपर लिप्स के बाल अंडर आम्स के बाल को रिमोफ करेगा और ये बहुत ही आसान रेमेडी है लेकिन वीडियो में आ आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहें रेमेडी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दू कि ये कोई मिरेकल नहीं है जिसका आपने एक बार यूज किया और आपके बाल रिमूब हो जाएंगे आपको इसे कम से कम दो से तीन महिने तक यूज करना प पाऊडर आपकी जितनी requirement है उतना आपको मुलेठी पाऊडर लेना है एक मैंने एक चमध मुलेठी पाऊडर में आधा चमध हल्दी पाऊडर एड किया है इसके बाद मैं इसमें आड कर रही हूँ एकITH備 सरसों का तेल और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अगर आप regular मुलेटी पाउडर, हल्दी पाउडर और सरसो तेल से बना हुआ पेस्ट अपने अंचाहे बाल पर अपलाई करते हैं तो ये धीरे धीरे आपके अंचाहे बाल के रूट को कमजोर कर देती है जिससे आपके बाल रिमूव हो जाते हैं तो ये इस तरीके से वर्क करता है आपको इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेना है अब मैं आपको बताऊंगे कि आपको इसका इस्तिमाल कब करना है और कितनी बार करना है और कैसे करना है आपको जहां के भी unwanted hair को remove करना है सबसे पहले वहाँ इसको apply कीजिए apply करने के बाद इसे 10 मिनट तक semi dry होने के लिए छोड़ दीजिए आपको बहुत ज़्यादा dry नहीं करना है आपको बस semi dry करना है 10 मिनट के बाद जब ये semi dry हो जाएगा तो आपको हलके हाथों से मसाज करना है आपको इस तरीके से हलके हाथों से मसाज करना है अगर आप इस तरीके से मसाज करते हैं तो ये बालों के जरों को कमजोर करता है जिससे आपके बाल धीरे धीरे remove हो जाते है आपको कम से कम 5 मिनट तक मसाज करना है इस तरीके से और ध्यान रहे कि हलके हाथों से ही मसाज करना है आप इसका इस्तिमाल हपते में दो बार ही करें दो दिन गैप करके करें क्योंकि हल्दी की तासीर गर्म होती है जिससे आपके चेहरे पर दाने हो सकते हैं या फिर रैसेज भी हो सकते हैं इसलिए आप दो दिन गैप करके ही इसका इस्तिमाल करें इसका इस्तिमाल चेहरे पर ग्लो लाता है तो इसके दो-दो फायदे हैं प्रोसेस से आपको अपने अपर लिप्स के ऊपर भी इसे लगाना है और इसके बाद अपने स्किन को धो लीजिए तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये अंचाहे बाल को रिमूव करने का आसान मिथड कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके जरूर बताईए अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ सेर कीजिए मेरे साथ बने रहिए थैंक यू बाई बाई